नमस्कार, मैं साहुल पांडे और एक बार फिर से आपका स्वागत है। बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav का आज जन्मदिन है। आज वो 31 वर्ष के हो गए हैं। आपको बता दें कि tejashwi yadav की तरफ से अपने जन्मदिन को लेकर के एक मैसेज आया है और इस मैसेज के जरिए उन्होंने अपने, अ, जो है चाहने वालों से, अपने समर्थकों से ये साफ तौर पे कहा है कि इस बार का Birthday वो एकदम शांतिपूर्ण माहौल में सादगी के साथ आराम से मनाना चाहते हैं। और उन्होंने अपने समर्थकों को यहाँ तक कहा है कि उन्हें बधाई देने के लिए किसी भी तरह की भीड़ वो जो है उनके आवास के बाहर या उनके माता के आवास के बाहर ना जुटाएं। आपको बता दें कि ये तस्वीरें जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये तस्वीरें मीसा भारती यानी कि उनकी जो बहन है उन्होंने डाली हैं अपने ट्विटर हैंडल पे। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि मीसा भारती हैं, tejashwi yadav हैं और तेज प्रताप यादव हैं और मीसा भारती के दो बच्चे हैं। यहाँ पर Birthday मनाया जा रहा है और ये Birthday जो है काफ़ी शांत तरीके से, शांत माहौल में मनाया गया और लेकिन तेजस्वी का कोई ऐसा जो है तस्वीर सामने नहीं आया है जिसमें वो अपने समर्थकों के साथ या अपने एक जो उनका एक पूरा गुट है उसके साथ वो दिखाई दिए हों जन्मदिन मनाते हुए। तेजस्वी की तरफ से ये बातें सामने आने के बाद आरजेडी के ट्विटर हैंडल पे भी जो है एक ट्वीट जो है वो सामने आया है। राष्ट्रीय जनता दल के ट्विटर हैंडल पर जो ये ट्वीट आया है इसमें लिखा गया है कि सभी शुभचिंतकों और समर्थकों से विनम्र अनुरोध है कि वे नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जी की अपने जन्मदिन को सादगी से मनाने के निजी निर्णय का सम्मान करते हुए आप घर पर ही रहें और आवास आकर व्यक्तिगत रूप से बधाई देने में से बचे रहें। 10 को मतगणना हेतु अपनी सजग उपस्थिति क्षेत्र में बनाए रखें। आपको बता दें कि जिस तरीके से तीसरे चरण का चुनाव खत्म हुआ है उसके बाद से ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल्स जो आए हैं उसमें तेजस्वी को बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है, महागठबंधन आगे दिखाई दे रहा है। ऐसे में अभी मतगणना होने में जो है एक दिन का समय और है, 10 तारीख को जो है वोटों की काउंटिंग होगी। उससे पहले अगर किसी तरीके का शायद उत्साह दिखता है या फिर जनसमूह उमड़ता है तो यह अपने आप में जो है पार्टी के लिए जो है एक तरीके से घातक भी हो सकता है या यूं कहें कि उसकी किरकिरी भी हो सकती है आगे चल के। ऐसे में तेजस्वी किसी भी प्रकार की बातों से कहीं ना कहीं बचने की कोशिश कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि एक बार 10 तारीख को अगर फैसला आ जाए कि बिहार में नई सरकार होगी, बिहार में बदलाव होगा, तो एक मुश्त तरीके से फिर इंजॉयफुली जो है उस मोमेंट को एंजॉय किया जाएगा। ऐसा शायद तेजस्वी सोच रहे होंगे। अब तेजस्वी के मन में क्या है ये तो हम नहीं बता सकते, लेकिन मतगणना 10 तारीख को है। आप हमारे साथ बने रहेंगे। धन्यवाद।